हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे इस चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आपको किसी पार्टिकुलर यूनिवर्सिटी के नोटिस के बारे में नहीं बताऊंगा। देखिए, यहाँ पर जो मैं बताने जा रहा हूँ आज, इसे ध्यानपूर्वक सुनिए, क्योंकि जो मैं आज बताऊंगा ये भारत के सभी यूनिवर्सिटी के लिए लागू होगा। ओके, तो इसको ध्यान से सुनिए। देखिए, यूजीसी ने, अब यूजीसी क्या है पहले यूजीसी को समझ लीजिए। देखिए, यहाँ पर लिखा UGC to universities. UGC means होता है यूनिवर्सिटी ग्रांट्स कमीशन। जितने भी हमारे देश में, ध्यान से सुनिए, हमारे देश में जितने भी यूनिवर्सिटी हैं, चाहे वो स्टेट यूनिवर्सिटी हो या फिर सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो, उन सभी के लिए जो नियम कानून कायदे रूल जो भी बनाता है वो कौन बनाता है? यूजीसी। जो भी डायरेक्शन या गाइडलाइन है वो यूजीसी तय करता है, उसी के अनुसार यूनिवर्सिटी अपना काम करती है। ओके, यानी कि यूजीसी जो गाइडलाइन जारी करेगा उसी के अनुसार काम करना पड़ेगा Universities को, चाहे वो कोई भी यूनिवर्सिटी क्यों ना हो। तो यूजीसी ने एक नोटिस जारी किया है, आज ही की नोटिस है 6 मई की, तो इसको ध्यान से देखिए। और उसमें साफ-साफ यूजीसी ने कहा है no offline exam in May, यानी मई में कोई भी ऑफलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। साफ-साफ ये कहा गया है। Online exam after assessing local conditions, हालांकि ऑनलाइन एग्ज़ाम आप मई में करा सकते हैं, लेकिन स्थानीय कंडीशन को देखते हुए। यूजीसी टू Universities, यूजीसी ने सारी यूनिवर्सिटी से कहा है, क्या कहा है कि मई में कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, ऑफलाइन एग्ज़ाम, ऑफलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा, ऑनलाइन एग्ज़ाम हो सकता है। ओके, तो चलिए हम इसको डिटेल में पढ़ते हैं, थोड़ा सा इंग्लिश में है, थोड़ा सा इसको ध्यान से समझिए। The University Grants Commission has asked universities not to conduct offline exams in May and decide on conducting, conducting online exams after assessing local conditions. The Commission stressed in its letter to all universities and colleges that during the ongoing COVID-19 pandemic, health and safety of everyone is most important. देखिए, यहाँ पर इन्होंने कहा है कि मई में कोई भी ऑफलाइन एग्ज़ाम कोई भी यूनिवर्सिटी नहीं कराएगी। अगर यूनिवर्सिटी चाहे तो ऑफलाइन एग्ज़ाम करा सकती है अपने स्थानीय कंडीशन को देखते हुए, क्योंकि ऐसा निर्णय इसलिए लिया गया है क्योंकि छात्रों का स्वास्थ्य और सुरक्षा बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें साफ साफ कहा गया health and safety of everyone is most important, यानी सबकी सुरक्षा और स्वास्थ्य ये सबसे महत्वपूर्ण है। तो इसी को ध्यान में रखते हुए निर्णय लिया गया है कि मई में, चूँकि कोरोना इसमें काफ़ी बढ़ रहा है, तो मई में कोई भी ऑफलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। Online exams are allowed provided universities ensure they are prepared in all respects and adhere to the direction and guidelines issued by the central government, state governments and the education ministry and the UGC. Online exam कराए जा सकते हैं, ऑनलाइन एग्ज़ाम कराए जा सकते हैं, बशर्ते कि यूनिवर्सिटी को पूरी तरीके से तैयार होना चाहिए। क्योंकि भाई अगर आप ऑनलाइन एग्ज़ाम कराएंगे तो आपको पूरी व्यवस्था करनी पड़ेगी। तो यूनिवर्सिटी अगर पूरी तरीके से तैयार है, अगर वो central government, UGC, state government और एजुकेशन मिनिस्ट्री के गाइडलाइंस और डायरेक्शंस का पालन करती है, तो उसके बाद वो एग्ज़ाम करा सकती है ऑनलाइन। हालांकि मई में कोई भी ऑफलाइन एग्ज़ाम नहीं होगा। तो यूजीसी ने जो ये सूचना जारी की है, नोटिस जारी की है, ये सभी Universities के लिए है। ओके, चाहे वो स्टेट यूनिवर्सिटी हो या फिर गवर्नमेंट यूनिवर्सिटी हो, यानी कि सेंट्रल यूनिवर्सिटी हो। तो इस प्रकार आप देख सकते हैं कि मई में कोई भी एग्ज़ाम नहीं होगा, यानी कि आपके पास टाइम है पूरा का पूरा, आपके पास मई तो मिल ही गया। जून में क्या होगा वो तो अभी नहीं पता, लेकिन मई आपके पास पूरा का पूरा मिल गया। आपके किसी, आप किसी भी Universities के हैं, मई में एग्ज़ाम नहीं होगा, आप आराम से तैयारी कीजिए। हालांकि प्रमोशन से संबंधित अभी कोई भी सूचना यूजीसी ने डायरेक्ट नहीं जारी किया है। देखिए, किसी पर थोपा नहीं है, जैसे ये जो सूचना है ये एक प्रकार से थोपा है, ऐसा कह सकते हैं, क्योंकि इसके खिलाफ कोई यूनिवर्सिटी नहीं जा सकती। लेकिन प्रमोशन को लेकर के अभी यूजीसी ने कोई गाइडलाइन नहीं जारी की है। हालांकि कई यूनिवर्सिटी है जो प्रमोट करना स्टार्ट कर दी है, जैसे इलाहाबाद या फिर और भी लखनऊ यूनिवर्सिटी है, तो इन यूनिवर्सिटियों ने प्रमोट करना शुरू कर दिया है। इलाहाबाद की बात करें तो भी जल्दी प्रमोशन की न्यूज़ आई है कि इसमें जो अंडर ग्रेजुएट लेवल के जो स्टूडेंट हैं उनमें द्वितीय वर्ष को प्रमोट कर दिया गया है। तो हो सकता है कि ये फार्मूला आपके यूनिवर्सिटी में भी लागू हो जाए। हो सकता है कि जो द्वितीय वर्ष के छात्र हैं अंडर ग्रेजुएट यानी यूजी, यूजी के स्नातक के जो भी हैं स्टूडेंट द्वितीय वर्ष के, वो हो सकता है कि पास कर दिए जाएं अपने पिछले अंक के आधार पर। हालांकि ये भी कोई भी ऐसी सूचना नहीं आई, मैं साफ-साफ बता देना चाहता हूँ, इसलिए आप पढ़ते रहिए। और वैसे भी आपको पढ़ना है, चाहे आप प्रमोट हो जाएं या फिर ना हो, परीक्षा देनी पड़े, आपको पढ़ाई करनी है, अपने आप को स्वस्थ भी रखना है, भीड़ भाड़ से बचना है। और अगर आप पढ़-, पढ़ाई करते हैं तो आपकी परीक्षाएं हो भी जाएंगी तो भी आप अच्छा नंबर लाएंगे। ओके, तो ये स-, छोटी सी सूचना थी जो मैंने आपको बताई।
इस सूचना को अपने फ्रेंड्स में आप शेयर कीजिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिए, वीडियोज़ को लाइक भी कर दीजिए। ओके, तो अगर कोई भी सूचना आती है आपकी Universities से या फिर यूजीसी की तरफ से, मैं तुरंत आपको इन्फॉर्म करूँगा। बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों।